हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद एंड स्वागत है आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले सहायक boring technician के लिए यहाँ बस पर आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं, उसको हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ से आपके एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लें, आपका यहाँ से एक नंबर कंफर्म हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स चैनल पर नए तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिलती रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों के पास पहुंच जाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। फ्रेंड्स, इसमें क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, देखिए जैसे क्वेश्चन दिया होता है कि एक बस है और उसके बाद वह कब छूटी और कोई यात्री जो स्टेशन कंट्रोलर से जब बस पूछा था कितने देर बाद निकली है, तो इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे दिया है यहाँ पर एक बस पड़ाव में निम्नलिखित सूचना प्रसारित की जा रही है, सूरत के लिए पंद्रह मिनट पहले बस खुली और उसके बाद पैंतालीस मिनट के बाद सूरत के लिए एक बस खुली और उसके बाद अगली बस निर्धारित समय जो है आठ तीस है। ठीक है, तो बताएं यह जानकारी कब प्रसारित की गई थी। तो इस टाइप के प्रश्न इसमें हम कवर करेंगे, आपका एक सिंगल भी डाउट यहाँ पर नहीं रहेगा, इसको आप चुटकियों में सॉल्व करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज का पहला क्वेश्चन है यहाँ पर बस पर आधारित प्रश्न। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि दिल्ली से गुड़गांव के लिए हर 40 मिनट पर एक बस चलती है और पूछताछ ऑफिसर ने बताया कि बस जो है 10 मिनट पहले निकली, दूसरी सुबह जो है यानी नेक्स्ट मॉर्निंग 10:45 पर निकलेगी। तो पूछताछ ऑफिसर ने यात्री को किस वक्त सूचना दी थी? तो इसको बिल्कुल इजी वे में करेंगे, बस पहला क्वेश्चन आप समझ लीजिए कैसे करना है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप खुद कर ले जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट इसमें क्या करना है आपको कि देखिए होता क्या है कि जितने बजे बस जाएगी या निकलेगी सबसे पहले उसे लिख लेना है। ठीक है, जितने बस जितने बजे बस जाएगी या निकलेगी सबसे पहले उसे लिख लेना है। तो सबसे पहले क्या लिखा है, दूसरी सुबह जो है दस पैंतालीस पर बस निकलेगी। ठीक है, नेक्स्ट बस जो है दस पैंतालीस पर निकलेगी, तो इसको लिख लीजिए दस पैंतालीस। ठीक है, दस पैंतालीस। अब उसके बाद कह रहा है कि देखिए यहाँ पर दिया है कि हर चालीस मिनट पर एक बस चलती है। क्या करता है, हर चालीस मिनट पर एक बस चलती है, यानी जो अगली बस जाएगी वह चालीस मिनट बाद जाएगी। ठीक है, यानी जो अगली बस जाएगी वो चालीस मिनट बाद जाएगी, यानी दस पैंतालीस में आप चालीस मिनट ऐड कर देंगे तो उसके बाद वो बस जाएगी। लेकिन यहाँ कह क्या रहा है, इससे पहले बस कब चली होगी, इसको देखिए कह रहा है कि इससे बस यानी इसके पहले बस कब चली होगी, तो इसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। चालीस मिनट अगर हम माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा इसके पहले बस कब चली थी। तो यहाँ से जब माइनस करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पाँच में से जीरो गया, पाँच आ गया। ठीक है, और उसके बाद चार में से चार गया, जीरो हो गया, और यहाँ पर आपका दस बज गया। ठीक है, यानी जो इसके पहले बस चली थी वह कब चली थी, दस बजकर पाँच मिनट पर चली थी, राइट।
यानी इसके पहले कब बस चली थी? दस बजकर पाँच मिनट पर। अब देखिए बस दस मिनट पहले निकली, यहाँ पे कह रहा है कि बस जो है दस मिनट पहले निकल गई है, ठीक है। यानी जो जो यात्री था उसने उसको सूचना कब मिली, यानी दस मिनट उसको बाद मिली सूचना, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, दस हम इसको ऐड कर देंगे, इसमें दस हम ऐड कर देंगे। जब दस ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस पाँच यहाँ पर पंद्रह हो गया और उसके बाद यहाँ पर दस बज गया, ठीक है। यानी दस बजकर पंद्रह मिनट पर जो है यात्री को सूचना दी गई थी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दस बजकर पंद्रह मिनट पर, ठीक है। देखिए इसमें करना क्या है, सबसे पहले आपको जितने बजे बस निकलेगी या जितने बजे बस जाएगी उसको लिख लेना है। जैसे यहाँ पर दस पैंतालीस है तो दस पैंतालीस हमने लिख लिया। ये बताइए जब चालीस मिनट, हर चालीस मिनट में बस छूटती है तो इसके पहले कब बस छूटी होगी, तो चालीस मिनट इसमें से माइनस कर लेंगे, तो चालीस मिनट माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस बजकर पाँच मिनट आ जाएगा, ठीक है। अब ये बताइए कि 10 मिनट पहले बस निकल चुकी है, यानी यात्री को जो सूचना दी गई 10 मिनट बाद सूचना दी गई, तो इसमें हम क्या करेंगे, 10 मिनट ऐड कर लेंगे। तो ऐड करेंगे यहाँ पर कितना आ जाएगा, दस पाँच पंद्रह हो गया और यहाँ पर 10 हो जाएगा, यानी दस बजकर पंद्रह मिनट पर जो है यात्री को सूचना दी गई थी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसको और बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दिया है कि एक बस पड़ाव में निम्नलिखित सूचना प्रसारित की जा रही थी, सूरत के लिए पंद्रह मिनट पहले एक बस खल, खुल चुकी है, ठीक है। और नियमानुसार प्रत्येक 45 मिनट के बाद सूरत के लिए एक बस है। अगली बस का निर्धारित समय जो है आठ तीस ए एम है, यानी सुबह का है। तो बताइए कि कितने बजे यह जानकारी प्रसारित की गई थी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो टाइमिंग दिया गया है उसको लिख लेना है। तो यहाँ पर टाइमिंग क्या दिया गया है, टाइमिंग दिया गया है आठ बजकर तीस मिनट दिया गया है। तो आठ बजकर तीस मिनट यहाँ पर आप लिख लीजिए, ठीक है। एक मिनट, आठ बजकर तीस मिनट यहाँ पर लिख लीजिए। यहाँ पर आठ तीस हमने लिख लिया। अब उसके बाद पैंतालीस मिनट के बाद जो है जो है जो है हर बस निकलती है, एक बस निकलती है। पैंतालीस मिनट के बाद जो है सूरत के लिए एक बस जाती है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यानी पैंतालीस मिनट पहले सूचना उसको दी गई होगी, यानी पैंतालीस मिनट पहले भी एक बस निकली होगी, तो पैंतालीस मिनट यहाँ से क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे। क्या करेंगे, पैंतालीस मिनट माइनस कर लेंगे। अब उसके बाद इसको जब सॉल्व करेंगे, देखिए तीस में से पैंतालीस जाएगा नहीं, तो उसके बाद यहाँ से हम क्या करेंगे, एक घंटा यहाँ से उधार लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से साठ मिनट हो जाएगा, तो साठ मिनट का मतलब क्या हो जाएगा, साठ तीस नब्बे हो जाएगा, और नब्बे में से जब उसके बाद यहाँ पर पैंतालीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस आएगा, ठीक है। कितना आएगा, पैंतालीस, यानी आठ पैंतालीस हो गया, सात पैंतालीस। यहाँ से जब एक घंटा वापस यहाँ से उधार गया तो यहाँ सात घंटा बच गया, यानी सात बज गया, सात पैंतालीस। अब इसमें क्या करना है, जब सात पैंतालीस हो गया तो इसमें क्या करना है कि जो उसको सूचना पंद्रह मिनट पहले बस खुल चुकी है, यानी सूचना उसको पंद्रह मिनट बाद मिली, सूचना उसको कब मिली, पंद्रह मिनट बाद मिली, तो पंद्रह इसमें ऐड कर देना है, पंद्रह इसमें ऐड कर देना है। जब पंद्रह इसमें ऐड करेंगे तो पाँच पाँच दस हो गया, हासिल लगा एक, चार एक पाँच एक छः, और उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सात हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया, सात बजकर साठ मिनट का मतलब क्या हो गया, यानी टोटल आपके आठ बज गए। साठ मिनट का मतलब क्या होता है, एक घंटा। अब एक घंटा जब इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ बज जाएगा, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला बिल्कुल सही हो जाएगा, आठ ए एम हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन इसी तरीके से सॉल्व करना है कि स्टेशन नियंत्रक ने राजू से कहा अकोला के लिए बस जो है प्रत्येक आधे घंटे पर रवाना होती है। पिछली बस जो है सिर्फ पाँच मिनट पहले रवाना हुई और अगली बस जो है दो बजकर बीस मिनट पर दोपहर में रवाना होगी। कितने बजे जो है राजू को यह सूचना स्टेशन नियंत्रक ने दी थी? तो सबसे पहले क्या करना है, टाइमिंग जो दिया गया उसको लिख लेना है। तो यहाँ पर दो बीस दिया गया है तो दो बीस आप लिख लीजिए। दूसरा पॉइंट यहाँ पर क्या करना है कि जितने मतलब कि जितने घंटे पे रवाना होती है बस उसको लिख लेना है, यानी यहाँ पर आधा घंटे पे रवाना होती तो यहाँ से तीस मिनट हम माइनस कर लेंगे। दूसरा पॉइंट आपको क्या करना है, यहाँ से तीस मिनट माइनस कर लेना है। तो यहाँ पे तीस मिनट माइनस कर लेंगे तो कितना आएगा यहाँ पर, यहाँ पे बीस में से तीस जाएगा नहीं तो यहाँ से एक घंटा हम उधार लेंगे, ठीक है, तो साठ मिनट हो जाएगा। तो साठ और बीस कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। अस्सी में से तीस जाएगा कितना आएगा, पचास आएगा, पचास मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर कितना बच गया, एक बजकर पचास मिनट। कितना हो गया, एक बजकर पचास मिनट हो गया। अब ये बताइए हर पाँच मिनट पे रवाना हुई बस, ठीक है, तो यानी पाँच मिनट बाद उसको सूचना दी गई थी, तो पाँच मिनट इसमें ऐड कर लेंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, एक बजकर पचपन मिनट पर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, एक पचपन पर दोपहर में, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि एक बस पड़ाव से प्रत्येक चालीस मिनट पर मुंबई के लिए एक बस रवाना होती है। एक इंक्वायरी क्लर्क ने एक यात्री से कहा कि दस मिनट पहले एक बस चली चली गई, ठीक है, और अगली बस जो है नौ पैंतालीस पर मुंबई के लिए रवाना होगी। तो बताइए कि इंक्वायरी क्लर्क ने यात्री जो है, यात्री को जानकारी कितने बजे दी थी। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन केवल देखने में बहुत बड़ा लगता है, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन केवल मात्र दो सेकंड का है। इसको आप दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे और इसका पीडीएफ जो है हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिए हैं, वहाँ से टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर लीजिए और उसके बाद इसका पीडीएफ जो है वहाँ पे सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप दो तीन बार इसका प्रैक्टिस कर लेंगे तो यहाँ से आपका एक सिंगल भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि जितने बजे बस की टाइमिंग दी गई उसको लिख लेना है। तो यहाँ पर जो है नौ पैंतालीस दिया गया, तो नौ पैंतालीस आप यहाँ पर लिख लीजिए।
फिर उसके बाद क्या करना है, घटाना है। कितना घटाना है, जितने मिनट पर हर बस जाती है। तो 40 मिनट के लिए बस रवाना होती है, यानी 40 मिनट पहले बस रवाना हुई होगी, तो 40 मिनट यहाँ से हम माइनस कर लेंगे। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ से 5 हो गया, यहाँ से 4 हो गया, ठीक है, 0 हो गया, और यहाँ पर कितना हो गया, 9 हो गया, ठीक है, यानी नौ बजकर पाँच मिनट। अब करना क्या है, यह जो है 10 मिनट पहले बस चली गई, यात्री को जो सूचना दी गई कि 10 मिनट पहले बस चली गई, यानी यात्री को यह सूचना 10 मिनट बाद मिली। तो इसमें क्या करेंगे, नौ बजकर जो पाँच मिनट है इसमें हम 10 को ऐड कर देंगे। नौ बजकर जो पाँच मिनट है इसमें हम 10 को ऐड कर देंगे। दूसरी तीसरा स्टेप यही करना है। फिर 10 में 5 ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, 15, और यहाँ पे कितना हो गया, नौ बजकर पंद्रह मिनट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर। तो फ्रेंड्स यहाँ से इस टाइप के इतने ही क्वेश्चन बनते हैं और यहाँ से एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा, इसलिए इसका जो है रिवीजन आप जरूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स यह ट्रिक कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, क्योंकि आपका एक कमेंट और एक लाइक हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेट करता है, ठीक फ्रेंड। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।